सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel rajkumar support में। दोस्तों, इस वीडियो में जानने वाले हैं कि आखिर का जो डिलीवर ऑप्शन होता है उसको कैसे जनरेट करके कैसे यूज करें। दोस्तों, उससे पहले जाना तो डिलीवर ऑप्शन होता क्या है। दोस्तों, जो हमारा फ़ोन ओल्ड हो जाता है या फिर हमारे फ़ोन में कुछ ऐसे सेटिंग होते हैं जो बिल्कुल रूप से हाइड रहता है, इसे हमें वक्त पड़ने पर जब हमारा फ़ोन स्लो हो जाता है या फिर हमारा फ़ोन में कोई इरोर पड़ते हैं, तब इस इस सेटिंग को हम जनरेट करके अपने फ़ोन में अप्लाई करके अपने फ़ोन को पहले से काफ़ी ज़्यादा सुधार में ला सकते हैं। दोस्तों, कैसे इसको डिलीवर ऑप्शन जनरेट करना है उसको मैं आपको विस्तार समझाने वाला हूं, तो वीडियो कंप्लीट वॉच जरूर करें। साथ ही चैनल पर नए हैं तो ऐसे ऐसे अपडेट जानते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, तो मैं आ चुका हूं बिल्कुल अपने होम स्क्रीन पर। दोस्तों, आपको क्या करना है कि सबसे पहले अपने सेटिंग में चले जाना है। या कोई भी फ़ोन का कोई भी मॉडल हो, ये जो सेटिंग होता है सारे फ़ोन में होता ही होता है। तो आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग में चले आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको कहीं ना कहीं अबाउट फ़ोन का सेक्शन देखने को मिल ही जाएगा। तो आपको अबाउट फ़ोन को क्लिक कर देना है। तो मैं देख सकते हैं मैंने अपना अबाउट फ़ोन को क्लिक कर दिया। फिर दोस्तों, इसके बाद आपको ढूंढना है कहीं ना कहीं पर बिल्ड नंबर। आपको बिल्ड नंबर शो कर रही है, देखा आपको अबाउट फ़ोन में आपको सर्च ढूंढना है। तो मैंने यहाँ पर देख सकते हैं मैंने अपना बिल्ड नंबर ढूंढ लिया। इसको आपको पाँच से सात बार लगातार टैप करना है, तभी हमारा डिलीवर ऑप्शन जनरेट हो पाएगा। तो मैं इसे पाँच से सात बार यहाँ पर क्लिक कर दिया। मैंने पहले ही ऑलरेडी डिलीवर ऑप्शन जनरेट कर चुका है। तो आपको क्लिक करके अपना डिलीवर ऑप्शन जनरेट कर लेना है। फिर दोस्तों आपको बैक आ जाना है। फिर आप देखेंगे कि जो सेटिंग के सबसे नीचे में आपको डिलीवर ऑप्शन का ऑप्शन यहाँ पर शो कर रहा है। तो आपको क्या करना है कि डिलीवर ऑप्शन को आपको क्लिक करना है और सबसे पहले अपने डिलीवर ऑप्शन को आपको यहाँ पर से एक्टिविटी कर देना है। तो जो दोस्तों जो डिलीवर ऑप्शन का जो मेन सेटिंग होते हैं, खास सेटिंग होते हैं, उसको बारे में आपको बताने वाला हूँ। बाकी आप खुद से अपने से उसको अनेबल कर सकते हैं। दोस्तों, जो यहाँ पर सबसे ऊपर में है स्टे अवेक, यानी जो स्टे अवेक का मतलब होता है अगर आप फ़ोन पर अपने स्क्रीन पर कोई लंबा प्रोसेस कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, अगर आप इसे अनेबल कर देते हैं तो जब तक आपका फ़ोन चार्ज में रहेगा तब तक आपका फ़ोन का स्क्रीन ऑफ नहीं होने वाला है, ठीक है। और मैं आपको नीचे चल के जो इसका खास सेटिंग है उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो आपको और नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनपुट में टैप शो पॉइंटर लोकेशन। अगर आप इसे टैप शो को ऑन कर देते हैं, अगर आप अपना कोई स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं या फिर अपना फ़ोन पर कहाँ पर टैप कर रहे हैं उसको जानना चाहते हैं, तो आप इसे टैप शो को अनेबल करके आप कहाँ पर टैप कर रहे हैं उसका लोकेशन आप देख सकते हैं। और दोस्तों फिर आपको नीचे स्क्रॉल कर देना है और उसका खास सेटिंग है विंडो एनिमेशन स्केल। अगर आप इसे ऑफ कर रखते हैं, चूँकि एक है तो आप किसी भी चीज़ को जो टैप करते हैं तो उसका जो धीरे धीरे आपका प्रोसेस टाइप का खुलता है, अगर आप इसे ऑफ कर देते हैं तो आपका फ़ोन पहले से काफ़ी ज़्यादा स्पीड भी हो सकता है। आप किसी भी चीज़ को टैप करेंगे तो टप से आपको होम स्क्रीन पर शो करने वाला है, यानी कि उसमें कोई भी स्केल पर कोई भी वेट का समय का वेट नहीं करने वाला है। तो अपने सारे विंडो एनिमेशन स्केल स्केल को ऑफ ही रखें, ठीक है। फिर दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है force four X M S A A. अगर आप इसे अनेबल कर देते हैं, क्योंकि जब हमारा फ़ोन स्लो हो जाता है उस पर कुछ एरर पड़ते हैं, अगर आप इसे फोर्स फोर्स फोर एक्स को अनेबल रखते हैं तो आपका जो फ़ोन है बिल्कुल भी पहले से स्पीड में काम करने लगेगा, यानी चार गुना स्पीड से जितना आपका फ़ोन का वर्क ताकत है, पूरा ताकत से आपका फ़ोन वर्क करने वाला है। तो इसको भी आप अनेबल ज़रूर रखें। फिर don't keep activity, ये सारे ऐप का सेटिंग है। अगर आप इसे ऑफ करते हैं, अनेबल रखते हैं, तो आप किसी का बैकग्राउंड को जैसे ऑफ करते हैं फट से उसका बैकग्राउंड क्लोज हो जाने वाला है। यहाँ पर बैकग्राउंड प्रोसेस हुआ, अपना प्रोसेस भी बैकग्राउंड का लगा सकते हैं कि आपका कितने बैकग्राउंड प्रोसेस रखना चाहते हैं, ठीक है। फिर दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है, फिर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा कि फोर्स अलाउ ऐप और एक्सटर्नल। अगर आपका जो फ़ोन स्टोरेज है पैक होता जा रहा है तो आप इसे अनेबल करके सारे जो ऐप है उनको आप मेमोरी कार्ड में ट्रांसफ़र करके अपने फ़ोन के स्टोरेज को खाली कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों ये है खास सेटिंग डिलीवर ऑप्शन की, इसे जनरेट करके जरूर यूज करें अपने फ़ोन में, आपका भी फ़ोन स्पीड हो जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, साथ ही चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से।